हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ईमेल से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं, जो कि ट्रिपल सी, O Level एवं वे सभी प्रतियोगी परीक्षाएँ जिसमें कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो फ्रेंड, कृपया वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो फ्रेंड, क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले हम थोड़ा ईमेल के बारे में जानेंगे कि ईमेल होता क्या है। तो चलिए फ्रेंड, हम शुरू करते हैं। ईमेल क्या है? ईमेल एक इंटरनेट सेवा है जिसका पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। ईमेल एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक संदेश होता है जो इंटरनेट के माध्यम से किसी नेटवर्क से जुड़े हुए विभिन्न कंप्यूटरों के बीच संदेश को भेजा अथवा प्राप्त किया जाता है। किसी व्यक्ति या अथवा कंपनी के पास ईमेल भेजने के लिए हमें उसके ईमेल एड्रेस की आवश्यकता होती है। किसी भी ईमेल एड्रेस के दो भाग होते हैं, तो चलिए हम देखते हैं। पहला जो होता है वो होता है यूज़र नेम और दूसरा जो होता है वो होता है डोमेन नेम। तो चलिए इसको हम एक एग्जाम्पल के तरीके से समझते हैं। एक ईमेल एड्रेस लेंगे हम, जो दिख रहा है आपको Ramesh at the rate Gmail dot com. इसमें यूज़र नेम जो होगा वो होगा रमेश और एट द रेट एक सिंबल है जो यूज़र नेम और डोमेन नेम को अलग करता है, और जो आपका जी मेल डॉट कॉम है ये आपका है डोमेन नेम। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको इतना समझ में आ गया होगा कि ईमेल होता क्या है। और अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो फ्रेंड, पहला क्वेश्चन है आपका, ईमेल एक डॉट डॉट है। Option number internet service, B text, या ऑप्शन नंबर सी डॉक्यूमेंट, या ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number A internet service. Email एक इंटरनेट सर्विस है। अगला क्वेश्चन है आपका, ईमेल का पूर्ण रूप क्या है? Option number A emergency mail, option number electronic mail, या option number C educational mail, या डी उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर होगा option number B electronic mail. Email का पूर्ण रूप इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है।
अगला क्वेश्चन है आपका, ईमेल किसके द्वारा भेजा जाता है? Option number A postman, option number B by post, option number C post office या डी इंटरनेट। तो फ्रेंड इसका आंसर होगा option number D internet. Next question है आपका, ईमेल भेजने के लिए पता कौन प्रदान करता है? Option number A user, B internet service provider या सी पोस्ट ऑफिस या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number B internet service provider. Email भेजने के लिए पता इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईमेल एड्रेस को कितने भागों में बांटा गया है? ऑप्शन नंबर ए दो, ऑप्शन नंबर बी चार, ऑप्शन नंबर सी तीन, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किसका उपयोग ईमेल एड्रेस को दो भागों में विभाजित करने के लिए किया जाता है? Option number A dot, option number B dot com, option number C at the rate या डी एंड। तो इसका आंसर होगा option number C at the rate. At the rate symbol का उपयोग ईमेल एड्रेस को दो भागों में विभाजित करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईमेल एड्रेस का पहला भाग किसको दर्शाता है? Option number A company name, option number B user name, option number C subject या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number B user name. Next question है आपका, प्राप्त ईमेल मैसेज कहाँ स्टोर होता है? Option number A mail box, option number B send box, C inbox या डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इनबॉक्स। प्राप्त मेल इनबॉक्स में स्टोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, व्यावसायिक कंपनियों के द्वारा भेजे गए मेल को क्या कहते हैं? Option number A rough mail, option number B junk mail, option number C industry mail या डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option number B junk mail. व्यावसायिक कंपनियों के द्वारा भेजे गए मेल को जंक मेल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईमेल एड्रेस का दूसरा भाग किसको दर्शाता है? Option number A domain name, option number B user name, option number B sender या डी रिसीवर। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option number A domain name. Email address का दूसरा भाग डोमेन नेम को दर्शाता है।
अगला क्वेश्चन है आपका, ईमेल में कम्युनिकेशन होता है। Option number A single mode, option number B private, option number C public या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option number C public. Email में कम्युनिकेशन जो होता है वो पब्लिक होता है। तो अगला क्वेश्चन है आपका, एक ईमेल एड्रेस में अधिकतम कितने कैरेक्टर यूज किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर है बत्तीस, ऑप्शन नंबर बी तीन सौ बीस, ऑप्शन नंबर सी चौंसठ या डी दो सौ पचपन। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तीन सौ बीस। एक ईमेल एड्रेस में अधिकतम हम तीन सौ बीस कैरेक्टर यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईमेल में अधिकतम कितना साइज भेज सकते हैं? ऑप्शन नंबर ए पाँच M B, option number B पंद्रह M B, option number C पच्चीस एम बी या डी पैंतालीस एम बी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पच्चीस एम बी। एक ईमेल में अधिकतम हम पच्चीस एम बी की साइज़ का डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक ईमेल में अधिकतम स्टोरेज साइज कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए दस जी बी, बी पंद्रह जी बी, सी पच्चीस एम बी या डी बीस एम बी। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह जी बी। एक ईमेल में अधिकतम हम पंद्रह जी बी तक का डेटा स्टोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, अवांछित मेल किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए अनचाहा मेल, ऑप्शन नंबर बी कमर्शियल विज्ञापन के लिए भेजे गए मेल, सी ए और बी दोनों या डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा ईमेल का भाग नहीं है? Option number A user name, option B domain name, C and या डी एट द रेट. तो फ्रेंड इसका आंसर होगा option number C and. And जो है ये ईमेल का भाग नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, अवांछित ईमेल अनवांटेड मेल कितने दिनों तक सेव रहता है? ऑप्शन नंबर ए पंद्रह दिन, ऑप्शन नंबर बी तीस दिन, ऑप्शन नंबर सी सात दिन या डी दस दिन। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी तीस दिन। अनवांछित मेल यानी जो अनचाहा मेल होता है वो तीस दिनों तक सेव रहता है।
अगला क्वेश्चन है आपका, पहला ईमेल कब भेजा गया? ऑप्शन नंबर ए 1970, ऑप्शन नंबर बी 1971, सी 1972 या डी 1975। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1971। पहला ईमेल 1971 में भेजा गया। अगला क्वेश्चन है आपका, पहला ईमेल किसके द्वारा भेजा गया? Option number A Ray Kurzweil, option number B Ray Tomlinson, C Dennis Ritchie या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option number B Ray Tomlinson. पहला ईमेल जो है वो रे टॉमलिंसन के द्वारा 1971 में भेजा गया। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन ईमेल के बारे में दर्शाता है? Option number A to, option number B C C या सी बी सी सी या डी सब्जेक्ट। तो इसका आंसर होगा option number D subject. Email के बारे में जो दर्शाता है वो सब्जेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बीसीसी का पूरा नाम क्या है? Option number A blind carbon copy, option number B blank carbon copy, option number C blank carbon code या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option number A blind carbon copy. BCC का पूरा नाम ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईमेल में सीसी का पूर्ण रूप क्या है? Option number A carbon code, option number B computer code, option number C carbon copy या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा option number C carbon copy. CC का जो पूर्ण रूप होता है वो कार्बन कॉपी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी एक व्यक्ति के ई को ईमेल भेजने के लिए निम्न में से किसका उपयोग कर सकते हैं? Option number A to, option number A sorry B B C C या सी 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 या डी उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। किसी एक व्यक्ति को ईमेल भेजने के लिए हम इन सभी का उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्राप्त ईमेल को किसी दूसरे के पास भेजने के लिए किस ऑप्शन का उपयोग करते हैं? Option number A send, option number B forward, option number C send all या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी फॉरवर्ड। प्राप्त ईमेल को हम किसी दूसरे के पास भेजने के लिए फॉरवर्ड ऑप्शन का उपयोग करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी फॉरवर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईमेल भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? Option number A U D P, option number B I M A P, option number C S M T P या डी पी ओ पी थ्री। तो इसका राइट आंसर होगा option number C S M T P. Email भेजने के लिए S M T P protocol का उपयोग किया जाता है, जिसका पूर्ण रूप होता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन है आपका, प्राप्त ईमेल को रिसीव करने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है? Option number A S M T P, option number B D S C P या सी यू डी पी या डी पी ओ पी थ्री। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option number D P O P three, जिसका पूरा नाम होता है post office protocol version three. Next question है, यदि कोई ईमेल सेंड किया जाए और वह रिसीवर के पास न जाकर वापस सेंडर के पास लौट आए तो उसे क्या कहते हैं? Option number A junk mail, option number B return mail, option number C है बाउंस्ड मेल या डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option number C bounced mail. यदि हम कोई मेल किसी के पास सेंड करते हैं और वह सेंडर के पास सॉरी रिसीवर के पास न जाकर सीधा हमारे पास लौट आता है तो इस प्रकार के मेल को हम बाउंस्ड मेल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सभी भेजे गए ईमेल कहाँ स्टोर होते हैं? Option number A outbox, option number B send box, option number C inbox या डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आउटबॉक्स। सभी भेजे गए ईमेल आउटबॉक्स में स्टोर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ईमेल की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इक्यानवे, ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ अट्ठानवे या ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छियानवे। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इक्यानवे। भारत में ईमेल की शुरुआत सन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आधिकारिक रूप से ईमेल की खोज करने वाले के रूप में किसे मान्यता दी गई? Option number A Ray Kurzweil, B Ray Tomlinson या सी शिवा अय्यादुरई या डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर होगा option number C Shiva Ayyadurai को। आधिकारिक रूप से ईमेल के खोजकर्ता के रूप में शिवा अय्यादुरई को मान्यता दी गई है।
फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.